Gk Tricks पर। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं science के टॉप 50 क्विज, यानी कि science की ये सीरीज शुरू कर रहा हूँ मैं आज से, और इसमें डेली आपको science के टॉप 50 क्विज मिलने वाले हैं डेली शाम को। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहला प्रश्न है, एनीमोमीटर से क्या मापा जाता है? एनीमोमीटर से, तो इससे मापा जाता है पवन का वेग, यानी कि हवा का वेग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी वेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये होता है बेरी बेरी रोग विटामिन बी वन की कमी से, जिसे क्या कहा जाता है? थायमिन कहा जाता है, इसका रासायनिक नाम होता है। नेक्स्ट है, एक हाइड्रोजन परमाणु में कितने न्यूट्रॉन्स होते हैं? तो ध्यान रखना, हाइड्रोजन परमाणु का जो सूत्र यानी क्या होता है, वन एच वन होता है, यानी इसमें परमाणु क्रमांक भी एक होता है और परमाणु भार भी एक होता है। तो एक में से एक जाता है, यानी परमाणु भार में से परमाणु क्रमांक जाता है तो क्या बचता है? जीरो। तो न्यूट्रॉनों की संख्या जीरो होती है। उसके बाद है, दूध का आपेक्षिक घनत्व किससे मापा जाता है? ये मापा जाता है लैक्टोमीटर से। आपेक्षिक घनत्व कभी कभी आ जाता है कि दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है, तो ये भी लैक्टोमीटर से ही मापी जाती है। नेक्स्ट है, दांत का शिखर बना होता है, तो दांत का जो शिखर होता है किसका बना होता है? ये बना होता है डेंटिन का। ध्यान रखना है, दांत का जो शिखर होता है। नेक्स्ट है, किस तत्व का परमाणु क्रमांक तीन होता है? परमाणु क्रमांक तीन वाला जो तत्व है ये लिथियम, और इसका जो प्रतीक चिन्ह होता है वो होता है L I, lithium L I. Next है, समुद्र की गहराई किससे मापी जाती है? ये मापी जाती है फैदोमीटर से। समुद्र की गहराई किससे मापी जाती है? फैदोमीटर से। नेक्स्ट है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? ये होता है विटामिन सी की कमी से। स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है। नेक्स्ट है, किस विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है विटामिन डी को, यानी विटामिन डी का आप कह सकते हैं कि अन्य नाम क्या है? हार्मोन भी, इसको हार्मोन विटामिन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, क्विक सिल्वर किसे कहा जाता है? तो क्विक सिल्वर कहा जाता है पारे को, है ना। और ये पारा ही वही धातु है जो कमरे के ताप पर लिक्विड फॉर्म में रहती है, द्रव अवस्था में रहती है। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े क्यों नहीं हो सकते? तो इसका रीजन होता है कि वहाँ पर गुरुत्व नहीं होता है। तो गुरुत्व नहीं होने के कारण जो होता है अंतरिक्ष यात्री जो निर्वात होता है वहाँ पर सीधे नहीं खड़े रह सकते हैं। नेक्स्ट है, विटामिन की खोज किसने की थी? तो ये की थी फुंक ने। ध्यान रखना है, विटामिन की जो खोज की थी फुंक ने की थी। नेक्स्ट है, खाने के नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? ये होता है सोडियम क्लोराइड और इसका सूत्र होता है N A C L. Next है, लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती हैं? तो इसका रीज़न होता है कि उसमें जो लोलक होता है उसकी लंबाई जो होती है वो बढ़ जाती है और वो बढ़ने के कारण क्या हो जाती हैं? सुस्त हो जाती हैं।
नेक्स्ट है, मीथेन के जलने पर क्या होता है? तो मीथेन के जलने पर कार्बन डाइऑक्साइड और जल उत्पन्न होता है। ध्यान रखना है, जब मीथेन जलता है तो क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनता है। नेक्स्ट है, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही क्यों निकल जाती है? तो क्यों निकल जाती है? क्योंकि जैसी ऊंचाई बढ़ती है वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, यानी ऊंचाई बढ़ने के कारण वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है और पेन से स्याही निकल जाती है। नेक्स्ट है, डायनासोरों का सुनहरा काल किस महाकाल को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मीसोजोइक काल को, यानी डायनासोरों का सुनहरा काल किसको? मीसोजोइक काल को। नेक्स्ट है, लोहे पर जंग लगना कैसा परिवर्तन होता है? तो ये होता है एक रासायनिक परिवर्तन। उसके बाद है, जल का अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? तो देखिए वैसे तो ये चार डिग्री सेल्सियस पर अगर आता है तो, तो इसमें जब आप दो सौ तिहत्तर प्लस करेंगे केल्विन बनाने के लिए तो ये जाता है दो सौ सतहत्तर केल्विन पर। नेक्स्ट है, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो हीमोग्लोबिन में होती है आयरन। हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? आयरन। और इस आयरन के कारण ही जो हीमोग्लोबिन के कारण खून का रंग लाल होता है, और हीमोग्लोबिन में जो आयरन होता है इसी आयरन के कारण खून का जो रंग होता है वो लाल होता है। नेक्स्ट है, ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? ये होता है ओ थ्री, ओजोन का रासायनिक सूत्र। नेक्स्ट है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, तो ये होता है निर्वात में, प्रकाश का जो वेग है अधिकतम। नेक्स्ट है, विलियम हार्वे किसकी खोज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये है रक्त परिसंचरण की खोज के लिए। नेक्स्ट है, चौक का रासायनिक नाम होता है, ये होता है कैल्शियम कार्बोनेट। चौक का रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट है, किसी तारे का रंग निर्भर करता है, तो ये करता है उसके ताप पर, यानी तारे का ताप जितना अधिक होता है उसका जो कलर होता है वो भी उतना ही तेज होता है। नेक्स्ट है, सार्वत्रिक रुधिर जो दाता समूह है ये कौन सा है? यानी सर, सार्वत्रिक दाता समूह जिसे सार्वभौमिक दाता भी कहा जाता है, ये कौन सा होता है? ओ होता है। ओ में भी ओ नेगेटिव होता है। आगे सी सिक्स एच सिक्स होता है, तो ये होता है बेंजीन का सूत्र। आप इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं, इसका स्ट्रक्चर आप ऐसे बना सकते हैं ना, ये बेंजीन होता है। नेक्स्ट है, सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश होता है, तो ये होता है लाल, और सबसे कम किसकी होती है? बैंगनी की होती है। नेक्स्ट है, प्रोटीन की इकाई क्या होती है? तो ये होती है अमीनो अम्ल। अमीनो एसिड यहाँ पर लिख दिया है, अमीनो अम्ल होती है प्रोटीन की इकाई। नेक्स्ट है, बैटरी परावर्तित करती है, तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, जो बैटरी होती है कार वगैरह में जो होती है, है ना। नेक्स्ट है, सूर्य अस्त तथा सूर्य उदय के समय लाल क्यों होता है? यानी जब सूर्य निकलता है और जब छिपता है तो उस टाइम उसका जो रंग है वो लाल क्यों होता है? तो ये होता है प्रकीर्णन के कारण, क्योंकि होता क्या है, सूर्य पृथ्वी से काफ़ी दूर हो जाता है उस टाइम, उसकी दूरी सबसे अधिक होती है, तो जो छोटी तरंग दैर्ध्य वाली प्रकाश होता है उसका प्रकीर्णन होकर वो फैल जाता है, और सिर्फ क्योंकि लाल की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है तो लाल ही पृथ्वी तक पहुंच पाता है। नेक्स्ट है, शरीर में अधिकतम ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होता है? ये होता है वसा के रूप में, जिसे कहते हैं फैट कहते हैं। नेक्स्ट है, गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा, यहाँ पर ये लिखा हुआ है ठंडा करने को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं एनीलिंग। नेक्स्ट है, किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है काला। उसका रीजन क्या होता है? क्योंकि वहाँ पर प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता है। नेक्स्ट है, पित्त का निर्माण कहाँ पर होता है? तो ये होता है यकृत में। पित्त का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में। जमा होता है पित्ताशय में। नेक्स्ट है, लाफिंग गैस किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है नाइट्रस नाइट्रस ऑक्साइड को। एन टू ओ इसका सूत्र होता है। नेक्स्ट है, दाढ़ी बनाने में काम में लिया जाता है। ये लिया जाता है अवतल दर्पण। दाढ़ी बनाने के काम में किसको लिया जाता है? अवतल दर्पण को। नेक्स्ट है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, यानी एस्कॉर्बिक अम्ल। नेक्स्ट है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो अंगूर में पाया जाता है टार्टरिक अम्ल। नेक्स्ट है, जल में वायु का बुलबुला कैसा कार्य करता है? ये करता है अवतल लेंस की भांति, जल में हवा का बुलबुला। नेक्स्ट है, सबसे लंबी कोशा कौन सी है? तो ये होती है तंत्रिका कोशा। नेक्स्ट है, चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस को भरा जाता है जिससे क्या होता है, उसमें भरी जो चिप्स होती है वो अपचयित ना हो जाए, खराब ना हो जाए, तो ये होती है नाइट्रोजन गैस। नेक्स्ट है, काला, पीला, लाल तथा नीला में प्राथमिक रंग नहीं है, ये नहीं है काला। बाकी पीला, लाल, नीला सारे के सारे क्या होते हैं? प्राथमिक रंग होते हैं। नेक्स्ट है, लैंगरहैंस के उपद्वीप पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं अग्नाशय में। कहाँ पर? अग्नाशय। नेक्स्ट है, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? ये क्या था? अल्फ्रेड नोबेल ने। डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर का सामान्य ताप होता है, ये होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, मनुष्य के शरीर का सामान्य ताप। नेक्स्ट है, वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, ये होता है पिट्यूटरी ग्रंथि से। वृद्धि हार्मोन कहाँ से? पिट्यूटरी ग्रंथि। नेक्स्ट है, जल शोधन में कौन सी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? ये किया जाता है विपरीत परासरण की प्रक्रिया का। नेक्स्ट है, प्याज काटते समय आंखों में जलन किसके कारण पैदा होती है? ये होती है सल्फर, क्योंकि प्याज में क्या होता है, सल्फर जो छींटें उड़ती हैं वहाँ पर, उसी के कारण क्या होती है, आंखों में जलन पैदा होती है। नेक्स्ट है, किस कण पर धनात्मक आवेश होता है? तो ये होता है प्रोटॉन पर। ध्यान रखना, प्रोटॉन पर धनात्मक, इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक, और जो न्यूट्रॉन होते हैं उस पर कोई आवेश नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। हमने आज के जो अपने फिफ्टी क्वेश्चन हैं वो कंप्लीट कर लिए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए, इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।